पढ़नी शुरू हो चुकी है हर कोई इस गर्मे से खुद को बचाने का प्रयास कर रहा है और आज के तकनीकी के युग में भी लोग गर्म से बचने के लिए मिट्टे से बने घड़ों और सुराही का प्रयोग करते हैं लेकिन अभी भी कुमारों पर गर्मे की मार बरकरार है और इसे पर देखे हैं हमारी ये रिपोर्ट विज्ञान तरक्की कर रहा है लेकिन तकनीकी युग में आज भी लोग गर्मी के मौसम में मिट्टी से बने घड़े और सुराही का प्रयोग करते हैं विंटर सिजन आते ही कुमार भी मिट्ची के बरतन बनाने में जुट जाते हैं मगर इस बार महंगाई की वजह से कुमारों का धंदा मंदा हो गया है ना तो कुमारों को उचे दरतामू में मिट्टी मिल रही है और ना ही सरकार से कोई लाब ऐसे में परिशान कुमारों को जिगर्मी से बेहिद आशा है कि अथिक संख्या में कुस्टमर्स उनके पास आएंगे और मिट्टी के उपकरण को खरीदेंगे अगर धरातल की बात करें तो सच्चाई आज भी जसकी तस है एक और फिल्म दबंग में जस्तरह से अभिनेत्री सुनाक्षी सिन्हा को कुमार के रूप पे मिट्टी के बर्तन बनाते दिखाया गया है लेकिन वास्तविक्ता इससे काफी तर है घुट् zbor घुटर को किस लाब मिला हैं यह म हम्हें को दे रहे हैं क्या लाब देने पताया है तो इस गर्मी क्या उम्मीर है अब क्या जब सीजन चलता है अब माल बिके तो हम लोगों को लगे कि हाने हमारा माल भी करा है अब महेंगाई की चक्कर से कोई कस्टुमर को बताओ तो यहां से अरे आप लोग इतना महेंगा माल बेच रहे हैं निराशा की लकीरे खीचे चुके कुमहारों के चहरू पर आशा की किरन गर्मी ने आकर खीचती है मगर महेंगाई की मार ने कुमहारों की मुश्कुलों को और ज़्यादा बढ़ा दिया है इस बार बाजार में 30 रुपे से लेकर 500 रुपे तक के मटके और सुराई आई हुई है मटकियों को सुन्दर दिखाने के लिए तरह तरह की कलाकारिया भी की गई है कुछ मटकियों में तो टोटिया भी लगाई गई है जिससे आसानी से पानी निकाला जा सके तोटी वाले भी घले हैं और साधे भी है पूलदार भी है एक और बड़े दावे किये जाते हैं लेकिन सरकार भी दमान तरीके के प्रयास कर रही है कुमहारू की दशा को सुधारने के लिए लगतार काम कर रही है सरकार लेकिन अभी भी कुमहारू की जिन्दगी की कठनाईयों का तौर कम नहीं हुआ है क्योंकि उनकी मिट्टी भी उचे दामों में मिलती है और उसके बाद उनकी साल भर की मेहनत तब बरबाद हो जाती है जब रहक भी ज्यादा नहीं पहुँचते गर्मी के शुरू होते ही लोग पे पदारतों का सेवन करना शुरू कर दिते है आज भी लोग मट्को का पानी पीते है और इस वक्त हम खड़े हैं मट्का लेने वाले दुकंदारों के पास क्योंकि आपको दिखा दे यह वो कुमार है जो साल भर मट्का बनाते है और पिर इसके बाद ये गर्मियों में इनको बेशते हैं, आप देख सकते हर साइच के मटके हैं यहाँ पर और ये वह आंटी है जो मटका बनाती हैं और इनसे हम बात करेंगे आंटी इस बार मटके आएं वो किस रेट के आएं? वो बहुत महेंगे आएं और गहां लेने नहीं आते जो रेट सुनते हैं वो वापस चले जाते हैं और तीन सो तीस से थीन सो तक रेट राइ घड़ों का गर्मी शुरू हो गई है तो क्या लग रहा है कस्टूमर आ रहा है कि नहीं आ रहे है कि तरह किस्तूमर कम आ रहे हैं? कि मुट्मूमर कम आ 1968 आते हैं वी तो रेट सुनते वाइज़ आ पस चले जाती अप लोगों को किया रही हैं तक काफी उम्मेद रहती हैं साल भर आप लोग तयारी करते हैं मट्त अड़ मिल नहीं रही है हम लोग परिशांद हैं आण nutrini लेने जान अधिशन हनE मिलेगी तो बढ़ी कहां से बनेंगी करता कुशास ऑपने साल का साथ साल से जादा हो गई थो sure कभी ऑसे मंढ़ी श्राव सने विजोर से लोग काम कर रहें हैं कभी नहीं देखा पहली मर्तवे ये देख रहे हैं कि महेंगाई की वज़े से गहां नहीं आ रहे हैं लेने के लिए तो देखे जो कुमार हैं वो कहीं न कहीं परेशान है क्योंकि सरकारी योजनाय उनके लिए नहीं हैं सरकार से कोई मदद नहीं मिल रही है और लगातार महें पसंद आया हो तो हमें लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और हाँ बेल आइकॉन दबाना ना भूले ताकि हर ख़बर का अपडेट आप तक पहुंचे तुरंद आप हमें स्टा, ट्विटर और फेस्बुक पर भी फॉलू कर सकते हैं हमारे आईडी है at the rate to jmd news slash